नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल उमेश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक नई वीडियो में। दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने किसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है और आप उसका भुगतान नहीं कर पाए हैं, आपकी कांटेक्ट लिस्ट में कॉल करके आपको हरास किया गया है, आपको डराया गया है, आपको धमकाया गया है, आपके मान सम्मान को चोट पहुंचाया गया है, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आप कहीं से स्किप ना करें, वीडियो को आप लास्ट तक देखें। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं आपको प्रॉपर जानकारी नहीं मिल पाएगी जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और गाइज, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन लेकर के आते रहें, कृपया करके चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए ज़्यादा वक्त ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, चाहे वह आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन हो, चाहे वह आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन नहीं हो, कुछ ऐसी एप्लीकेशंस हैं जो कि अगर व्यक्ति भुगतान करने में एक दिन की भी देरी कर देता है, उसकी कांटेक्ट लिस्ट में कॉल करके उसे डराती हैं, उसे धमकाती हैं और प्रॉपर तरीके से उसे ब्लैकमेल करती हैं कि भाई अगर तूने लोन का भुगतान नहीं किया हम तेरे साथ में ऐसा कर देंगे। उसकी कांटेक्ट लिस्ट में कॉल करके कहा जाता है कि तू चोर है, तू 420 कर चुका है हमारे साथ में, बहुत बड़ी बड़ी बातें मतलब उसको कही जाती हैं। उसको ऐसा मतलब ये व्यक्ति प्रॉपर तरीके से एहसास दिला लेते हैं कि जैसे उसने कोई क्राइम कर दिया हो। दोस्तों, आज मेरे पास में एक व्यक्ति का ईमेल आया जिसने कहा, सर मैंने छत्तीस हज़ार रुपये का लोन लिया था एक कंपनी से, मैंने इनसे कहा था कि मुझे आप सिर्फ और सिर्फ दो दिन का और समय दे दो, मैं पेमेंट कर दूंगा, लेकिन इन्होंने मुझे किसी प्रकार का दो दिन का समय नहीं दिया और काफ़ी मुझे हरास किया, काफ़ी मुझे डराया, काफ़ी मुझे धमकाया और मेरी इज्जत पर प्रहार किया। पैसा तो मैंने उसका पेमेंट कर दिया, पेमेंट करे हुए मुझे चार दिन हो चुके हैं और मैं इसके खिलाफ पूरे तरीके से आरबीआई में रिटर्न में शिकायत दे चुका हूं, लेकिन मुझे किसी भी प्रकार का कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिला। क्या आरबीआई अब इस एप्लीकेशन या किसी भी लोन एप्लीकेशन के ऊपर एक्शन लेगा? तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने किसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है और आपको हरास किया जा रहा है, आपको डराया जा रहा है, आपको धमकाया जा रहा है, आपकी इज्जत पे प्रहार किया जा रहा है, आपकी कांटेक्ट लिस्ट में कॉल करके गालियां दी जा रही हैं, आपकी कांटेक्ट लिस्ट में कॉल करके आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो आपको आरबीआई सॉल्यूशन नहीं देगा, आपको सॉल्यूशन देगा साइबर सेल। इसके लिए आप साइबर सेल को ही सूचना दें, अदरवाइज आप कहीं भी भटक लें, कहीं भी कुछ कर लें, मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं भी इंसाफ मिलेगा। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर साइबर सेल को भी शिकायत करते हैं तो कोई भी इंसाफ नहीं मिलता है, कोई भी एक्शन नहीं लेता है। अगर कोई एक्शन नहीं लेता है तो मैंने पहले भी बहुत सी वीडियो के माध्यम से कहा है कि आप प्रॉपर तरीके से एक कंप्लेंट फाइल कीजिए। अगर कोई एक्शन ना ले तो उस कंप्लेंट का रेफरेंस नंबर लिखिए प्रॉपर तरीके से ट्विटर पे, और ट्विटर पे आप मेंशन कीजिए। मैं कह रहा हूं दावे के साथ में 101% आपको रिजल्ट मिलेगा। और अगर आप इस बात को लेकर के आरबीआई के भरोसे बैठे हैं कि आरबीआई प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन देगा, तो भैया मुझे नहीं लगता कि कांटेक्ट लिस्ट वाले मैटर में, हरासमेंट वाले मैटर में आरबीआई किसी प्रकार की कोई हेल्प करने वाला है आपकी, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से। देखिए, मेरा वीडियो बनाने का मकसद होता है आपको अवेयर करना, जागरूक करना और आपको एक एक चीज़ जो है बारीकी से समझाना। मैं कई वीडियो में देखता हूँ कि मैं अपनी बातों को रिपीट करता हूँ तब जा कर के आपको समझ में आता है। तो देखिए दोस्तों, आप एक वीडियो से ही समझ जाया करो, मुझे दोबारा उस टॉपिक पर वीडियो बनाने के लिए आप लोग फोर्स मत किया करो, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो इस टॉपिक पर पहले ही बना चुका हूं। पर फिर भी मेरा तो कार्य है आपको अवेयर करने का, जागरूक करने का और जितना बेहतर से बेहतर हो सके मैं आपको वीडियोस ला करके दे सकूं। दोस्तों आपका क्या कहना है, क्या इन एप्लीकेशन के ऊपर आरबीआई एक्शन लेगा? क्या फर्जी लोन एप्लीकेशन को आरबीआई प्रॉपर तरीके से बैन कर देगा? दोस्तों इसके बारे में मैं एक डिटेल वीडियो लेकर के आऊँगा। अगर आप इस वीडियो पर 50 जो लाइक का मैं टारगेट रखता हूं उसको कंप्लीट करते हैं और आप कमेंट में लिखते हैं कि डिटेल में बताएं क्या आरबीआई एक्शन लेगा या नहीं लेगा, मैं प्रॉपर तरीके से क्लियर कट वीडियोस के माध्यम से आपको सूचित जरूर करूंगा, क्योंकि आपको पता होगा हम फैक्ट के साथ बात करते हैं और जो हमारी वीडियो होती है हम एकदम जेन्युइन वीडियो लेकर के आते हैं और क्वालिटी के साथ में हम बात करते हैं। हमारी वीडियो में आपको अलग ही क्वालिटी मिलेगी। मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, वीडियो को आप लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी कोई क्वेरी है तो कृपया करके मुझे भैया कमेंट कर दें। और गाइज हमारे Facebook पेज और हमें ट्विटर पे जरूर फॉलो कर लें, क्योंकि हम वहाँ पर ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। धन्यवाद।